आज हम फ्रेंड प्ड़ने जाया है नरेशन का अधर लेक्टर विडियो अधर टॉपिक आपका है चेंज और पाट्स ओप्पीच यह नरेशन का थर्ट टॉपिक है जेनरल रूल का लास्ट पोपीच को कह सकते हैं इसमें बेसिकली दो तीन चीज़ों को ध्यां रखना है फर्स्ट इज वन हम इसमें देखते हैं क्या कि इसमें हम क्या डारेक्ट से इंडारेक्ट में कनवर्ट कर सकते हैं तो फर्स्ट यहां पर लिखते हैं डारेक्ट अस्पेज इंडारेक्ट अस्पेज आप इससे पहले दो मेरा lecture video और होगा पहला change of person को बनाया होगा दूसरा वेडियो होगा change of taste को आप उसको देख लेंगे तो और बहुतर तरीके सापको ये lecture समझ में आने वाजा है आप उसको पहले देख लेंगे ये link दिया होगा आप उसको देख लेंगे इसमें क्या जहां रखना है अगर आपको किसी sentence में अगर आपको किसी sentence में this मिलता है तो you have to change it into that किसी sentence में this मिलता है तो आपको change करना है दोस में में आपको रशन आपको एम दोस्ट yapt便 .नोल ये एमक पड़ो ये दोस्ता हूना हो ये ले जम और देख पालत लुख वह या पर तूनाइट वह ए्ट नाइट यस्टर्ड़ाथ विज्टर्ड़ आइए प्रीव्यस दै नेच्ट फर्दर कंदेश करते हैं टोमोरो नेच्ट रेप नेच्ट रेप कुछ लोग इसको on the morrow में ही चेंज करते हैं इन तीनों का मतलब यह है आने वाला कल्ब यस्टरड़ का मतलब विता हुआ कल्ब नेक्स्ट डेवीपोर यस्टरड़ अगर डानेक्ट स्पीश में होगा तो इसको इंडानेक्ट में कैसे चेंज करेंगे यहां लिखेंगे इन टू देस टाइम अगर डेव अगर डेव अत्राइम आगर लिखेंगे एत्राइम आगर लिखेंगे यहां आगर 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 और रेवीपोर देखें, इसमें देखें किया हम, कि अगर इन में से कोई ही एक डारेक्ट स्पीच में होगा, तो हम जब इसको इन डारेक्ट में चेंज करेंगे, इन सब में हम चेंज करेंगे, मतलब एरो के पहले वाले जोगी अगर आपको डारेक्ट स्पीच में पूछा जाता है, तो आप उसको इन डारेक्ट में, आप इन में से या इन में से किसी एक में चेंज कर सकते हैं, तो इस Let us take an example, हम रोगे एक इकजामपल लेते हैं burial और हम रोगे एक जामपल से कोशिच करते हैं इसको सुने पर जैसे कि एकजामपल लेते हैं direct speech में my father say do me यू विल गो तो स्कूल टुमोरो ये क्या है डारेक्ट स्पीच है इसको इंडारेक्ट में चेंज करना है आप उसको देखें क्या माई फादर सेट तो मी मेरे पीता जी ने मुठ से काहा यू विल गो तो स्कूल टुमोरो तुम कल विद्धाले जाओ के अब इसमें देखें क्या इसको इंडारेक्ट के जो हम चेंज करेंगे तिंडारेक्ट में किस बात का ध्यान पठना है उसको बता रहे हैं आप पहले ये क्या है जो सब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट को सेम लिखेंगे फादर हमें पता है कि सेट्टू को हम टोल्ड में चेंज करते हैं जो ऑबजेक्ट होगा उसको सेम लिखेंगे ये सब्जेक्ट सेम ऑबजेक्ट सेम सेट्टू को टोल्ड में कनवर्ट करते हैं इनवर्ट यहां सब्जेक्ट की जगा पे सब्जेक्ट की जगा पे सेकेंड परसन का कोई भी प्रुणाउम होता है तो सेकेंड परसन रिपोर्टिंग भर्व के ऑप्जेक्ट रूसार्चेंज होता है यहां पर जब भी परसन का प्रुणाउम रिपोर्टिंग भर्व के ऑप्जेक्ट की जगा पे होगा तो इस सेकेंड परसन को मुझे ऑप्जेक्ट के नुशार्चेंज करना है यह ऑप्जेक्ट के बदले यहां पर कोई सब्जेक्ट की लिखना होगा तो मी का सब्जेक्ट क्या होता है आलिए इसके बाद हम इसकी बात करते हैं तो हमने इसके पहले एक टॉपिक पढ़ा था चेंज ओफ टेंज उसमें बताया गया था कि विल को हम लोग उड़ में चेंज करते हैं देन आफ्टर आगे बढ़ते हैं गो टू स्कूल अब यहां लिखा हुआ टुमोरो तो टुमोरो को मैंने यहां बताया था कि टुमोरो को या तो दॉफ ओलोईं लेज में चेंज करते हैं या इसको इसके जगा करें आप नेक्स्ट डेंवी लिख सकते हैं मतलब इसको दुबारा हम बताते हैं जो सब्जेक्ट होगा उसको सेम लिखेंगे जो अबजीक्ट होगा सेम लिखेंगे से तूप त्यक्रेश करेंगे याँ से यहां तक कोई प्रोड़न नहीं होगा हम आगे बढ़ते हैं यहां जूब परेट avons रचेंज करेंगे सेंड़ प्रासन ओभल्जेक्ट के नुसार happiest यह सब्जेक्ट है बट यह object है, we put subject at the place of subject, हमें subject ही इसके लिए पूट करना होगा, तो मी का सब्जेक्टर आई होता है, विल को ओड में change करते हैं, go to school tomorrow, कम किसमें चैन्टर में the following day, तो यही आपका था change of other parts of speech, कहने का मतलब, आपको हर एक sentence में चिसको ध्यान पर लठना है, कि कहीं कगर time दिया होगा, जैसे day before yesterday होगा, या hair होगा, today होगा, to night होगा, या study होगा, इन में से कोई भी एक होगा, तो आप देखें हैं क्या, कि यह इन डारेक्ट में उसको कैसे convert किया जाता है, suppose यहाँ पर two day होता, तो इसको हम that day में change करते, यहाँ पर day before यह study होता, तो इसको two days past में change करते, तो आपको सारा rule बता दिया गया है, इसके बाद we can take another example, हमनों दूसरा example करते हैं, 2nd example, यहाँ लिखेंगे, my principal said to me I was absent I was absent in the class yesterday मतलब यह है, my principal said to me, मेरे principal ने मुझसे कहा, I was upset yesterday yesterday in the class, तो इसको हम direct से indirect में change करेंगे, यहाँ कुछ बड़ा meaning को clear करने के लिए यहाँ कुछ term को change कर रहा हूं, बड़ा दान देखेंगे, यहने principal है मुझसे कहा, you were absent in the class yesterday, तुम कल क्लास में क्या थे? अनुपस्थी थे, अब इससे मुझसे direct है, indirect में change करना है, तो इसमें following term को याद करना है, जैसे my principal यहाँ पे subject है, इसको same लिखेंगे, my principal, आपको ध्यान रखना जब्रेटा, नरेसर में direct, same direct convert कर रहे हूं, subject हमेशा same लिखा जाता है, से 2 को told में convert करेंगे, जो object होगा same लिखेंगे, inverted, को that में change करेंगे, inverted, को में change करेंगे, inverted, को में change होगा? अब हमें याद रखना है, कि यहाँ पे बताया गया था, same as it is यहाँ बताया गया था, कि जब यह reported speech में, subject की जगा पे, second person का pronoun हो, तो second person object के नुसार change होता है, वो object किसका होना चाहिए, reporting work का, तो reporting work object यहाँ पे मी है, आपको देखना यह है, कि जब यहाँ पे subject है, यह यहाँ पे object है, तो हमें subject की जगा पे subject ही put up करना होगा, देख इसके बाद हम करेंगे क्या, मी का subject क्या होता है, क्या लिखना पड़ेगा, आई, इसके पहले document है, उसमें बताते हैं कि जहां पर भी आपको work दिखे, उसको headwind में change करना है, किसमें change करना है, headwind में, इसके बाद लिखा हुआ है, in the class, in the class, यह study को भी थोड़े दर पहले बताया होगा, कि जब भी a study sentence में आये, तुसको हम previous day में change करते हैं, तो यहां पर previous day लिखे हैं, मतलब हम देखते क्या है, कि जब भी कही time दिया रहेगा, तुसको उसको उसके मुसारी recording में change भूगा रहेगा, यह था आपका change of other parts of the stage, अचा इसमें एक और खुड़ा से आपका general rule यहां पर complete हो जाता है, हमने तीनों topic cover कर लिए, first change of tense, sorry change of person cover कर चुके है, change of tense cover कर चुके है, change of other parts of us which we cover आज हो गया है, इसके वाद एक और general rule में topic बचता है, उसको यह clear कर रहे हैं, आप देखें मुस्कों, यह आपका basic concept है, और जैसी यह खतम होता है, इसके बाद फोड़ा हमकोगे advanced level में चलेंगे, competitive level को भी देखेंगे, होता है क्या है, यह 12th level में यहां तक more दने नापता है, यहां तरह दर समझेंगे आगे, 12th board में कही problem नहीं होगा, लेकिन आगे competition के लिए और क्या किस चीज़ों को ध्यान रखना है, उसके बाद में discussion करेंगे, just इसके बाद, हम एक concept लेते हैं यहां पे, universal truth का, universal truth, universal truth, इसका मतलब क्या है, narration का यह rule कहता है, कि अगर direct speech में, अगर direct speech में, reported speech की जगह पे, कोई भी universal truth दिया हो, या कोई भी real fact दिया हो, कोई भी real fact दिया हो, या कोई प्रोभव दिया हो, या कोई quotations दिया हो, या कोई adiums दिया हो, या कोई भी principle दिया हो, कोई भी principle दिया हो, तो हम उसे indirect chain नहीं करते हैं, same as it is लिखते हैं, द्वारा देहें, अगर direct speech में, reported speech की जगह पे, universal truth दिया हो, या real fact दिया हो, या proverb दिया हो, या quotation दिया हो, इन में से कुछ भी दिया हो, तो आप उसको indirect में change नहीं करेंगे, हम इस सब का मतलब बताते हैं, universal truth का मतलब होता है, सुध हिंदी में इसको बोलते हैं, विस्व ब्यापक सच, जैसे अगर हमें पता है, हम यहां इंडिया में भी बोलते हैं और अमेरिका में भी दोर दो चार बोलते हैं, कहने को क्या है सच है जो पूरी गुनिया जाती है, real fact, real fact क्या है, वास्तरिक सच क्या होना चाहिए, जैसे हम बोलते हैं कि water boils at 100 degree Celsius, पानी 100 degree Celsius पर गर्भ हो जाता है, यह क्या real fact है, आग उड़ते है, प्रोभ हर, प्रोभ हर का मतलब कहावते होता है, कहावते क्या, जैसे आप सूने होंगे, गाओं हर्भ सुनते हैं, जल्ले पर नमच रखना है, मतलब क्या, add salt to the injury, या आग में धी डालना, add file to the field, या add fuel to the file, होता है, कुछ भी प्रिंसिपल, सिधान्त, कुछ भी इनमें से कुछ भी आजा, उसको हम direct से, indirect में change करते हैं, बहुत सेम लिखते हैं, उसको change हम नहीं करते हैं, जैसे for, let us take an example, एक example लेते हैं, और उससे कोशिस करते हैं सभ़एने का, example यह है, अगर ऐसे लिखें, my principle, said to me, man is mortal, मैंने प्रिंसिपल नहीं कहा, man is mortal, मनुष से मरण सील होता है, जन्म लेता है और मरता है, यह सच है विल्बुल, तो इसमें आपको कुछ भी change नहीं करना है, जैसे जो subject होगा, हम subject को same लिखेंगे, subject को same लिखेंगे, say to come told में convert करेंगे, और me say, inverted comma that, man is mortal इसको change नहीं करेंगे, जैसा होगा वैसा, लिख देंगे, man is mortal, जैसा होगा जैसा इसको लिख देंगे, इसको change नहीं करेंगे, यह ही होता है, direct speech में इस और सर्टोज का concept, आगे तिरे पर example लेते है, अगर suppose यहीं पर रहता, suppose यहीं पर रहता ऐसे, all glittering things is not a gold, अगर ऐसे रहता हर चमक्तिवी चीज़ सोना नहीं होता, यह क्या है क्रियल सच है, एक principle एक सिध्धांत है, कि हर चमक्तिवी चीज़ सोना नहीं होता, अगर उसको हम क्या करते हैं, यहां से यहां तक कुछ सिम लिख देते हैं, यहां पर कुछ भी चेंज नहीं करते हैं, यहीं होता है, real fact, एक और example लेते हैं, second example है, my father said to me, my father said to me, two and two makes four, दो और दो चार होते हैं, मेरे पीताजी ने कहा, दो और दो चार होते हैं, जैसे यहां पर इसको क्या करना है, बनाना है, तो subject यहां पर क्या है, my father said to me, object क्या है, inverted, that, और बाकित two and two makes four, यह क्या एक concept है, एक universal truth है, real fact है कि इसको हर लोग जानते हैं, two and two makes four, same as it is नहीं दिया जागा, इसमें कुछी भी changing नहीं होगा, तो हमने देखा क्या, कि general rule आपका यहां को complete हो जाता है, इसके बाद जो हमारा जो next lecture होगा, वो हम direct बात करेंगे, a special rule पे, और यह बहुत ही interesting है, और बहुत ही जादा marks तर्वर्ड करता है, और बहुत ही जादा marks में यह पूछा जाता है, narration का यह अभी तक जो यहां तक हम पढ़ें इसको बोलता है basic concept of narration, लेकिन जो इसके बाद हम पढ़ें इसको बोलता है special rule, उससे लगभग previous year examination में, previous year competition की जिस्सार जितना पूछा जाता है, level उसी से उसी concept से नित्रा देता है, तो हम उसको detail में देखेंगे next class में special rule of narration, क्या होता है उसको detail बारे किसी देखें नहीं, हाँ इसके अंदरगर, जेनरल जो हम लोग पढ़ें तीन टॉपिक, उसके अंदरगर कोई डाउट हो, कोई समस्या कोई problem हो, आप नहीं संदे हमारे comment box में comment कर सकते हैं, मैं खोशिश करूँ हमारे comment का मैं आपको जवाब दे सकते हूँ, आपके doubt का clear कर सकते हूँ, तो मिलतनों next video में, thanks for watching.